विष्वम दर्पन द्रश्यमान नगरी तुल्यम निजान्तर गतं पश्यनात्मनीमाया बहिर वोद गूतम यथा निद्रया यासाच्छात कुडते प्रवोद समय स्वात्मानम इवाद्वयं तश्मै श्री उर्मूर्तेनम इदंश्री दछना मूर्ते जनमादस्यतो अन्यव अर्थेश्व अभिज्या स्वरार पेने ब्रह्म यदाय आदिगवे मुहंतियत सूर्या तेजो वारिम्रदां यथा अविनिमयो तत्रति शर्गों अम्रशा धाम नाश्वयन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परम धीमही वस्देवसुतं देवं कंशचालूर मर्द्रं देवकी इस वीडियू में बताते हैं पहले कि है यह एक रहा था चार चीज़ें बितात्मक्त के लिए अर्जुन- ऊधो और आदि अंतरंग भक्तों को दिये के उपदेश हैं और श्रीमद भागवत के उपदेशात्मक भाग के अंतरगत हैं जैसे कपिल गीता हंस गीता पड़ गीत शब्दकार्थ है गायन ठीक है गीतात्म का यहां गीत कार्थ है गायन जब अंतरात्मा अपनी बैधा इतना अनुभूती को अपने अंदर सम्वरण नहीं कर पाती, धैर का बान तूड जाता है, तब अपने आप ही किसी को सुनाने के लिए नहीं, जो उदगार निकलते हैं, उसका नाम गीत है, ये संसार की कटुता के अनुभाव से, ज्ञान से, विरह से, प्रेम से, प्रेम करन बहुत थोड़े होते हैं, श्रीमत भागवत में ऐसे प्रसंग बहुत थोड़े हैं, और जितने हैं, उनमें अधिकान सब गोपियों के ही हैं, और वे प्रेम के विरह के मूर्तिमान स्वरूप हैं, उन्हें पढ़कर एक बार पत्थर हरदय भी पिघल सकता है, गोपियों क गीत पांच हैं, अब द्वारी का दी श्री कृफ्ण पत्थियों का एक है, पिंगल का एक है, विच्चू ब्रामण का एक है, तो पहले छे दसम इसकंद में हैं, और सेश दो ग्यारवें इसकंद में हैं, और भी दो एक हैं जैसे एल गीत औगेरा, ठीक है, अब पिंगला जीत का निर्वेद गीत है, ठीक है, शंशार की करत्वा जन्मों से उसके हिर्दे में जो ब्यथा हुई थी, वो उसमें फूटी पड़ी थी, जैसे मेरे मन से मुझे जीत लिया, मैं ऐसे पुरुषों से प्रेम करना चाहती थी, जो प्रेम कर नहीं सकते, श्वयम अस्तित् स्तार, मेरी मूर्खता की हद, इस तरीके के ये भागवत में 11 शकंद में दिया हुआ है, ठीक है, पूरा, अब दूसरा गीत एक और है, एक ब्रामन विच्चु का गीत है, वो सात्विक और सदाचारी होने पर भी लोगों से अपमानित और सताया हुआ था, वो लोगों से अपनानित होने कारण समय, होने के समय भी गाया करता था, उसने जो हिंदी का उसका अनुवात बता रहे हैं बोला, सुक दुक के हे तु कोई मनुष्य देवता, अत्वा ग्रह आदी नहीं है, केवल मन ही कारण है, ऐसा गीत उनुन गाया, वही संसार चक्र की धुरी है, उस मनो निग्रह के लिए हैं, इसके सांथ होने पर सर्वत्र शांती इस प्रकार का गीत है, हम ये हिंदी में तुमको बता रहे हैं, ये एक आदस 11 शकंद में दिया है, तेसुए अध्याय में, ठीक है, अब पच्छी के बिसे में भी है, श्रीकरण की पत्नियों का चित, उनकी लीला में इतना तन्मे हो जाता है, कि उन्हें समाड़ी नहीं रहता है, कि उस श्रीकरण के पास हैं, कि दूर एक ही समय, उन्हें कभी दिन की प्रतीत होती, कभी रात की, उस समय भी गीतात्मा के, बोलता है, उसमें एक वड़ना है, पच्छी, तु इस समय इस नीरव चीत में क्यों आगे जा रहा, क्यों जाग रहा है, इस विलाव का क्या आर्थ है, क्या श्रीकरण की मुस्कान उसके चितवन से तुछ पर जो जादू डाला है, हे चकवी, तू आखे बंद करके, किसको प्रतम्मा मंत्रन दे रही है, क्या तू हमारे समानी श्रीकरण के चर चंड्रमा ते रही क्या दा इस तरीके पूरा घीत है, यह दसवन इसकंद भागवत के, क्या है, इस तरीके हमने बताया है, यह गीत है, तमाम, अइसा है, तो स्रीमत भागवत, घटना, उपदेश, इस्तुति और गीत, चार परकार बता है, तीन पहले बता है, ज्तुत है, है बताए कि इसका असवादन भी इसकी महिमा की महिमा को व्यक्त करता वास्तों में इसकी महिमा अनुवर्चनी है अच्छा स्रीमत भागवत महा पुरान है, बाकी पुरान है लेकिन भागवत महा पुरान भागवत शब्द का अर्थ है जो भगवान के द्वारा प्रोक्त हो श्रीमत भागवत के अनेक प्रसंगों में भक्त के अर्थ में भागवत का उप्योग किया है भागवत ने भक्त कभी भक्त को अभी प्रयोग हुआ है आर्थ में तो भक्त के हरदय में द्रश्टी में रोम रोम में भगवान का निवास है भक्त के वर भगवान के लिए उसके साध्य साधन जीवन एवन सब कुछ भगवान के हैं ठीक जवैसे ही श्रीमद भागवत में जो कुछ है वो स्वयम जो कुछ है वो सब भगवान का ही है और सब भगवान ही है इसलिए भागवत की रच्छा के लिए नहीं अब ये सत्य पर सत्योंने पर भी आधुनिक मनोवरत्ती इसको भावक्ता कहती है ठीक है लोग बोलते इमोशनल वेरी इमोशनल भागवत आजकल के लोग तो इसलिए भागवत यह अच्छा के लिए नहीं क्योंकि वो तो स्वयम सुरच्छित है तार्किकों के समानान के लिए नहीं क्योंकि इस तार्कों का अंत नहीं है भक्त जनों के संतोशार्थ भागवत के संबंद में यहां कुछ बाते हम लिख सकते हैं अब शुरुती अब जैसे आरे जाती कि सब प्रकार से उन्नत के लिए प्राय दो प्रकार के सास्तर सुकार करते हैं पहला शुरुती और दूसा इस्मृ क्या है शुरुती इसके अतरिक्त शुरुती इसमृती के अतरिक्त क्या ब्रह्मांड पुस्तके हैं पिंड पुस्तके हैं और भी सास्त्रों के वेद हैं जिनका वरणन वेद के पंचनद सरस्वती मंत्र में आया है अब शुरुती क्या है वेद शुरुती को वेद भी बोल एकी प्रकार से प्रकट होते हैं महांतपस्वी त्रकालग रिशियों के परम पर पवित्र अंताकर में भगवान की प्रेणा से इन भावों का आविर्भाव हुआ करता है शृष्टी के आरब में प्राचीन भाओं की सुम्रती होती है रिशियों के हरदे में और इसम्रती के आधार पर रचे जाने के कारण अच्छा इसमें पहलए हमने बताया ना कि शुरूती बता रहे थे ना अच्छा शुरूती में क्या होता है शब्द निद्ध होते हैं हर एक यूग मनवंतर कल्पों में उनकी आनिपूरी एकी जैसी होती है ठीक है? अनपूरी माने सब्दों का क्रम और उनकी पूरा सब्दों क्रम अर्थों का क्रम एक ही रहता है, श्रश्ठी के प्रारम में प्रणव, गायत्री और मंत्र सहीता के रूप में उनका अनाहत नाद होता है, बिसुद्ध अन्ताकरन वाले रिशिगण उनका स्रवन करते हैं और पीछे अपनी शिष परंपरा में उन्हीं शब्दों में उनका विस्तार करते हैं और वेद सब्दता एक ही होते हैं शुर्टी माने वेद वेद सब्दता एक ही होते हैं शब्दसा एक ही होते हैं देश और काल के ब्योधान से उनमें अंतर नहीं संपड़ता ठीक है व महां भार्त वहीं थिहाँ स्मृति है, श्रीमत भाग्वत स्मृति है, गीता भी स्मृति है। महांत पस्तियों के परम पउत्त्र अंताकरण में भागवान की प्रिणा से इन भावों का अविर्मा होना स्वाभाविक है, लेकिन सुर्ती और वेद की आनِ पूरी और सब्दों का करम, एक ही रहता है, हर एक यूग है, प्रतेक, जो भी हो, प्रतेक, मनवंतर, या कल्प में, महा, सम्मे इस्मर्ती सेमी रहती है, और उनकी वेद के जो सब्दें, वो सेम रहते हैं. इसमृती में यद्दप अलग-अलग हो सकते हैं. ठीक है, परंत उनके सब्दों में आनपूरी परिवर्थित हो सकते हैं. श्रष्टी के आरब में प्राचीन भाव की समृती होती हैं, और समृती के आदार पर रचेजिय कारण उनको समृती सास्त्र कहते है इसलिए अब वाजने से ब्रामलो उपनिशद में भी बोला गया है क्या इतिहास पुराणाम, पंचमम, वेदानाम, वेदाम, इसके अतरिक्त संगीता भाग में भी अनेक स्थानों पर पुराणाम का लोग मिलता है गोपत ब्रामल में और अथरवेद में ब्रामल ग्रंथों के साथ ही पुराणाम का वड़नान आता है जिससे यह इसपश्ट हो जाता कि वेदों में आयोए पुराण शब्दकार्थ ब्रामल ग्रंथ नहीं है वेदों की ही भाती पुराण भी भगवान के निश्वास कह सकते हो भाई इनी भाउं को लेकर प्रतेक कल्प में प्रकट हुआ करते हैं इसलिए सर्वसाधारण को बेदों का बेवहारिक ज्यान प्राप्त करने के लिए वेदों के एक ऐसे भास की आउशकता होती है जिसके द्वारा सर्वसाधारण को अपने लच्छ आदि को पहचान सकें वेदों के उपवरहन के लिए इतिहासों पुराण साधन माने गए ठीक है इसलिए बोता इतिहास पुराणा भ्याम वेदम सनुपम ब्रहयेत ठीक है तीन गुण तीन भाव और विविद अधिकारि अधियात्म अधिदेव और अधिभूत भाव को प्रकट करने के लिए एक ही मंत्र में तीन प्रकार के अर्थ भरे हुए हैं ना केवल वेद ही संसार की समस्त वस्त में तिर्विद भाव से ब्यास हैं अमाली जे नेत्र है नेत्र शब्द के उच्चारण से अधिव्यूत भाव नेत्र गोलक ठीक है जो नेत्र गोलक है वो अधिवूत है और अधिदेव भाव में अच्चा नेत्रों के अधिदेव का उन शूरे है तो नधिदेव भाव में शूरे और अध्यात्म भाव में रूप तन्मात्रा इंद्री का ग्रहन होता है ठीक है रूप वो हो गय साधत के भूमी भेद के अनुसार उसे नेत्र सब्द के उच्चारण से भिड्न-विड्न भावों की अनभूती होती है ठीक इसी सिद्धान्त के दौरा पुरानों में भी वेद मंत्रों से तीन प्रकार की शैली करण किया गया है पुराण सहीता में ने कहा गया है कि शास्त्रों में तीन प्रकार की भाषा होती है समाधि भाषा परकिया भाषा और लोकिक भाषा अुश को कहते हैं जिसमें समाधि गम विश्यों को बिना रूपक-आद्गी सहायता के इस प्रश्प्रूप से वरण किया हो जैसे जीव ईश्वर प्रकृती आदगी के स्वरूप का वरण है चे जाता है तब उसको लौक की भाषा बोलते हैं, जैसे ब्रह्मा का अपनी कन्या पर मुख्धोना, ब्रह्मा और विश्णू का सिवलिंग का और छोर नहीं पाना, अच्छा ये हो गई लौक की भाषा, अब परकिया भाषा उसको कहते हैं, जिसके द्वारा धर्म संस्थापन के लिए क किसी लोक, कल्प अथ्वा ब्यक्ति की यथार्थ कथा कही जही हो, इन्हीं तीनों भाषाओं के द्वारा पुरान वेदगत अर्थों का वर्डन करते हैं, ठीक है, पुरान भी वेदों के अर्थ को प्रकट करने के लिए कहानियों का, कथाओं का अनुशरन करते हैं, ठीक ह होते हैं, मनुश्यों को अल्प बुद्धी, अल्प शक्ति और अल्पायु जानकर वेदों के चार भाग कर देते हैं, ब्यास का व्यास नाम किसलिए पड़ा, कि उन्होंने वेदों का विभाजिन किया, प्रतेक मनवंतर और प्रतेक द्वापर में भिन्न भिन्न ब्यास वैवस्वत मनवंतर के 28 वे द्वापर में, महर्शी पारशर के द्वारा उनकी मा सत्वती के गरव में उत्मनोन वाले भगवान कृष्ण द्वापायन ब्यास हुए हैं, ये हम कहा से बोलना है? अपने मन से या नहीं बोलना है, ये विष्णों पुरान से बोलना है, तीसे लब्ध है वो इन्ही वेद ब्यास के द्वारा संग रही इता है महाभारत और अठारा पुराणों के करता इसमरता भी यही वेद ब्यास हैं इन्हीं को बोलते हैं भगवान कृष्ण दौइपायन ब्यास और अठारा पुराणों के नाम प्राया प्रतेक पुराणों में आते पुरान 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 पुरा भागवत भी दो प्रकार से प्राक्त होते हैं एक भागवत दूसरा देवी भागवत ठीक है इसमें से महा पुरानों के अंतरगत यही डेविभागवत बताया इक ऑब यह अब व्यास रचीत महह भारत है व्यशन पुराण सकंद पुराण अधिगन्तों में द्रच्छा पाक कौश्य की भरत्ती सरल हासा का प्रियोग हुआ है वैसे देवी भागवध में थीक उसके विपरीध नारीकेल पाक आरभटी आधि वरत्ती कठोर भासा का प्रियोग हुआ है इसले स्रीमत भागवत किसी अन्न की रचना नहीं है ये देवर्ष इनकी भगवान ब्यास की है अच्छा वर्तमान काल में जो अश्टादस परव होते हैं आठारा पर जो महावारत में उपलब्द होते हैं वो भगवान ब्यास के बनाये हुए महावारत का संचिप्त रूप हैं जो पर पूर्ण हो जाने पर उन्होंने सोचा कि वेद और ब्रह्मशूत्रों में दुजेत्रों का दिकार नहीं है ये सब विचार करके मैंने इस सो परवाली संगिता का निर्माण इस्त्री पुरुष ब्रामण सब के लिए कर दिया है सब के लिए परंतु ये इतनी ब्रहत हो गंभीर हो गई कि संभव है उनके लिए उपयोगी नहों इसलिए ब्यास देओ ने अपने दोशिष महार्ची जैमनी और वैशमपायन को बुला कर कहा भाई ये जो सौ परव का महावारत हमने लिखा है इसको अठारा पर के महावारत रूप में संखेप में कर दो तो उन्ह जनी करत महावारत का केवल जैमिनियाश्यमेद ही प्रचलित है सेजभाग अभी अवेलेबिल नहीं है सुलबी नहीं है और जो वैशमपायन करत महावारत ही आजकल उपलब्द होता है ठीक है यह हम आपको बता रहा है ये सब बड़ी स्टेडी करके हमने ढूंड के निकाल पुराणों का निर्माण हो चुका था परंतु सौव परवाले महावारत के पहले नहीं हुआ था मलब पहले सौव परवाला महावारत लिखा ब्यास जी ने उसके बाद पुराणों का निर्माण हो फिर इस अश्टादस महावारत का निर्माण ऐसा मनो इसलिए जहां पु पुराण एक ही ब्यक्तिके बनाए हुए हैं इसलिए उनमें पूर्वा पूर्वा पर भाव पहले और पीछे कल्पना ठीक नहीं पहली बात तो गीता में ब्रह्मसूत्रों का उलेक और ब्रह्मसूत्रों में गीता का पुराणों में महाभारत का और महाभारत में पुराणों जाना और महा भारत में जनमेजे की कता आना ये दोनों इस बात के सूचक हैं कि यग्य के पहले ही परिच्छित को सिर्मत भागवत सुनाया जा चुका था ठीक है ये सब चीजे में बता रहा हूँ ये बाप ध्यान में रखने की है कि भागवत सद की विद्पत्ति दोनों ही प्रकार से हो सकती है पहला भागवत्या इदम और भागवता इदम इससे ठीक ठीक अर्थ निकल लाने पर भागवत सब्द के पूर देवी भागवत लगा दें का कोई प्रयोजन नहीं होता है बिशेशन लगाने से उल्टे बात सिदोती है इसलिए पुरान प्रसिद सब्दात शरीम्त भागवत हैं वह इसे प्रथा और पीछे का बना हूवी ठीक है शरीम्त भागवत का पहला जाव जो prioritize मन्त्री मंत्र का पहला जैसे सवीत्य को lookin तो इस प्रकार सिर्मत भागवत का जो पहला स्लोक है और इसमें गायत्री मंत के स्लोक से उसकी उसका अर्थ निकाल सकते हो ठीक है यह ब्रह्मसूरतों का अर्थ महाभारत का तात्पर निर्ण्य गायत्री का भाष्य है और समच्त वेदों के अर्थों को धान करने वाला है ये स्रिमत भागवत महा पुराण स्मझत पुराणों का सार रूप है श्री साथ सुखदेव जी के द्वारा का आ गया है इसमें 100 विस्राम है 18000 श्लोकों का ये स्रीमत भागवत नाम ग्रंत है अब ये सब के सब लच्छन श्रीमत भागवत में घट सकते हैं स्रीमत भागवत पहले और अंतिन श्लोक में गायत भागवत में अब इसमें चलिए बता देते हैं भागवत में प्रतिपात तत्तों काउं से हैं ठीक है भागवत में दस दस विशा हैं ठीक है जो दस विश्यों में दस तत्तों का वरलन कैसे नंबर भागवत में दस विश्यों का वरलन होता है अन्ने सभी उनिक अंतर पहला सर्ग पहला आता है क्या पहला माली ये सर्ग आश्रे तत्त हो गया आश्रे शर्ग विशर्ग इस्थान पोशन ऊती मनवंतर इशानुकता निरोध मुक्ति और आश्रे ये दस विशाय सिर्मत भागवत में हैं ठीक है इनमें प्रधान तो आश्रे आश्रे में अब ये सिर्मत भागवत के प्रतिपाद तत्त तो क्या है श्वैम परमात्मा है परमात्मा के नाम के सम्द कोई विशेज आग रहे नहीं है चाहे वो ब्रह्म को हो चाहे भगवान को हो भगवान का सुरूप क्या है भागवत की अनुशार इसका उत्तर देना बहुत कटेने के भगवान का भागवत पूर्ण ग्रंत है उसमें भगवान के वियुद सरूप का वड़न हुआ निर्वशेश का विवड़न है सविशेश का विवड़न है निराकार का विवड़न है साकार का विवड़न निराकार साकार जो जैसा अधिकारी हो वो वैसा ही भगवान का रूप भागवत म ठीक है अब शिरीमद भागवत में इसमें लेकिन सबसेफ जैसे हमने बताया दस विशे हैं सर्ग विशर्ग इस्थान पोशन उती मनवंतर इशानु कता निरोध मुक्ति और आश्रय लेकिन इनमें सबने प्रधान आश्रय है आश्रय शब्दकार्थ जीवों के शर्ण लेने योग्य भगवान अथुआ ब्यक्त अब्यक्त आभास और निरोध का अधिस्थान निरपेच्छ साची ब्रह्म है उसी आश्रय तत्त की उपलब्दी के लिए अन्नौ विशर्ग आधिवों का वर्ण जोभी भगवान की अनंत महिमा और ब्रह्म के शुरूप का बोध कराक अविद्या को निर्ट कर देना ही शिर्मत भागवत का उद्देश है योग तो शिर्मत भागवत के प्रते किस्थान में आश्रय का निरूपन किया गया है तथा पिस्तगुन साकार रूप आश्रय का दसमिशकंद में और निर्गुन निराकार रूप आश्रय का बार्वे इसकंद में विशेश प्रकार से वरणन हुआ है ठीक है शिर्मत भागवत के अनुसार आश्रे का सुरूप क्या है यह विवेजन करने के पूर भारतिय सनातन धर्मानुगत संप्रदायों के द्वारा निर्णित आश्रे विचार करना आवश्यक है अब अद्वैत संप्रदा के पढ़ान आचार भगवान शैंकराचार कहते हैं कि सगुण और निर्गुण ठीक है दोनों प्रकार के वरणन मिलने पर भी समस्त विशेशन और विकल्पों से रहित निर्गुण स्वरूप ही सुईकार करना चाहिए सगुण नहीं ऐसा सारीरक भास्य में दिया हुआ है क्योंकि उपनिशदों में जहां कहीं ब्रह्म का स्वरूप बताया गया है वहां पर क्या बोला है असब्ध असपश अरूप अब्यायादी निर्वशेश ही बताया गया है ऐसा सारीरक भास में भवान शैंकराचार कहते हैं लेकिन विशिष्ठा अद्वयत के प्रधानाच श्री रामानुराचार शंकराचार के विपरीद ब्रह्म को निर्गुन न मानकर सगुन मानते हैं वो बोलते हैं कि इस विशए में अवेदम तत्थपम क्या बताया उन्होंने इस प्रकार है क्या ब्रह्म ही सदा-सर्व का सब्ध वाच चयोंकि चित और जड उसी के सरीर य कार्यावस्था में सूश्म दसापन होता है नाम रूप रहित जीव और जड़ उसका शरीर होता है और कार्यावस्था में ब्रह्म इस्थूल हो जाता है नाम रूप के भेद भेद के साथ विभिन जीव और जड़ उसके शरीर होते हैं और उसको क्योंकि परब्रह्म से उसका कार जगत भिन्न नहीं है ये बात श्री रावान ये चाहण ने की दी अच्छा श्री मत भागवत में देखो क्या है अब श्री मत भागवत के तमाम इस्थानों पर दो स्थानों चलो हम बता सकते हैं कि आस्रेतत्यों का वड़न हुआ सा आश्रया परम ब्रम्म परमात्म मेति शब्दत्ते ही यो अध्यात्मिको अयम पुरुषः शो अशा विवेका हा आधि दैविका हा जस्त्रोभया विच्छेधा पुरुषो आधि भावतिका एकमेत्रा भावे शरा अनोपल भामहे ठी कहें है। त्रियतयम प्त्तत्र यो वेधसा आत्मा शुरयाश्रयाः दूसरे अध्या दूसरे सकंद के दसने अध्याहийका स्लोग है। फिर बार्वेशो कंदमें दिया है शात्यावे च्छेश्ळ अध्या में क्या इनों लिखा हैं। मतलब स्रस्टी और प्रलय अथ्वा विशय प्रतीती एवं उसका अभाव दोनों ही जिसके द्वारा प्रकाशित होते हैं वो परब्रम ही आश्रय अथ्वा अधिश्थान है अभिवववत्मा कहते हैं ऐसा भागवत्में लिखा अब जो अध्यात्मिक पुरुश है वही आधिदैविक है और जो दोनों को प्रतक-प्रतक करने वाला है वो आधिभावतिक पुरुश है एक के ना होने पर दूसरे की उपलब्धी नहीं होती ये तीनों सा पेच्छ हैं इन तीनों के भाव और अभाव को जो जानता है वो अपेच्छाहीन साच्छी आश्रे है जीव की जागरत स्वपन और सुसुप्ति अवस्थाओं के अभिमानी विश्व तैजस और प्राग के माया मेरूपों में जिसका बितिरेक और अन्वय होता है वो संसारदशा और उसक दूसरे इसकंद में बताएगा ठीक है अब सिर्मत भागवत की चतुष लोकी में भी जिस परमात्मक वर्णन वो भी आस्रे तत्तो है देखो दूसरे इसकंद के नवयद्या में दिया हुआ है ठीक है और भी अने के स्थानों में कारणात्मक और कार्यात्मक पर और अपर द्रश्टा और दस्य का निशेद करके जिस तत्तो का वर्णन किया है वो ब्रहमतत्तो ही है अब आस्रे तत्तो का लच्छन बतनाने के लिए उपर जिन इस लोगों का हमने उल्ले किया है उनमें तीन बातों की प्रधानता पहला अधिश्थानता दूसरा साच्छता और ती उसके बिना ये नहीं रह सकते और इनके बिना भी वो रहता है अध्यात्मिक पुरुषकार्थ है नेत्रात इंदियों के अभिमानी जीव ठीक अध्यात्मिक पुरुष और आधिदेविक पुरुषकार्थ है क्या नेत्रात इंदियों के अधिश्थात्र देवता और आध अधि भायत आधि भातिक पुरुषकार्थ है नेत्र गोलग आधिवाला इस्थूल शरीर ये तीनों सापेच्छ हैं यदि इन में से एक नर है तो शेष्ट दो बेर्थ हो जाएंगे दर्शन के बिना दर्शन दर्शन अपना काम नहीं कर सकते दर्शन के बिना दर्शन की दर और दर्षटा का दर्षटट तो दोनों ही लुपत हो जाता है, यदि दर्षटा ही न हो तब दर्षण और दर्षट की कल्पना नहीं हो सकती, इसलिए ये सब सापेच और बाधित हैं, इन तीनों के भाव और भाव को देखने वाला आतमा, इनका निरपेच्श साची है, भागवत में भी कहा गया है न इसलिए तो यह भाव की टत्वेता लोग एक ही अद्वती ज्ञान सुरूप तत्त को ब्रह्म परमात्मा और भगवान कहते हैं भाई स्रीक्रशन ही जगत के असंक जीओं के एक मात्रात्मा हैं जगत के कल्यान के लिए वे भी आत्म माया से शरीर की भाती प्रतीत होते हैं वास्तों में भगवान में शरीर और शरीरी का भेद नहीं होता ठीक है जीव अपने शरीर से प्रतक होता है और शरीर उसका ग्रहन किया होता है वो उसे छोड़ सकता परन्तू भगवान का शरीर जड़ नہी चिनमंई है तो उसमें हे उपादे का भेदी नहीं है वो संपूनता आत्मा ही है शरीर की ही भाती भगवान के जो गुण होते हैं वे भी गुण निजशुरूप और अप्राक्रत हैं, इसलिए वे उनका त्याग नहीं कर सकते, एक बात बड़ी बिलच्छन है, कि भगवान के शरीर और गुण जीवों की द्रश्टी में होते हैं, भगवान की द्रश्टी में नहीं, भगवान तो निजशुरूप में समत्तों में इस्थित रहते हैं, क्योंकि वहाँ तो गुण गुणी का भेद ही नहीं है, भगवान के इसी शरूप की ओर सभी आचारियों का लच्छ है, ठीक है, उनकी वर्डन सर्णी अलग-अलग हो सकती है, उसमें आपको विरोध प्रतीत हो सकता है, वास्तों विरोध नहीं है, पर हादिनी शक्ती श्री राधा गाधिका जी है, और वो जो भगवान से सरुथा आभिन है, इसी द्रश्टी से श्री राधा क्रफन को भी आस्त्रह तत्व कहना ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है, इसी दसम तत्व आस्त्रह तत्व को विश्त दुरूप में जानने उप् सब्सक्राइब करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लोग पहुंचा आशा है मैं भागवत के शारांस और शार गर्वित तत्यों को उजागर करने में आपको पसंद आएगा ओम शांती शांति शांति शांती शांती